Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, ये एनाटॉमी फिजियोलॉजी का नवा वीडियो है जो मैं यूथ कंपटीशन से प्रैक्टिस करा रही हूँ डेली बेसिस पर, वो भी बिल्कुल फ्री में। एंड आप किसी भी Physical Education कंपटीशन का एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डेली बेसिस मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए। डेली बेसिस वीडियो अपलोड होते हैं, आपका नोटिफिकेशन कभी भी आए, एग्जाम कभी भी हो, लेकिन डेली बेसिस पर आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तभी तो कोई नोटिफिकेशन आएगा, एग्जाम होगा तो आपका क्लियर होगा। उसी टाइम आप प्रिपरेशन करेंगे तो आपका क्लियर होने के चांसेस कम होंगे, इसीलिए कुछ टाइम इसके लिए भी निकाला कीजिए। एंड दोस्तों, जैसे कि आपका UPTGTPGT, UPLT grade, BPSC tre4 and MPVarg2 3, इन सभी एग्जाम्स के लिए डेली बेसिस पर प्रैक्टिस करा रही हूँ। एंड जैसे कि MPVarg2 का अभी पता नहीं चल रहा है कि कब एग्जाम होगा, कब नोटिफिकेशन आएगा, कुछ भी उसके बारे में पता नहीं चल रहा है, तो मैं उसके बारे में क्या कह सकती हूँ। फिर भी एक होप अपने अंदर रखे रहिए कि कहीं भी वैकेंसीज आए और मेरा एक सीट होना चाहिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। muscle से रिलेटेड क्वेश्चंस है, 20 MCQ क्वेश्चंस है। क्वेश्चन नंबर 1 है कि हाइपोकाइनेटिक शारीरिक शिक्षा की उस अवस्था की ओर संकेत देती है जहां मांसपेशियों की गतिविधियों की मात्रा होती है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, इसका राइट आंसर होगा अपेक्षा से ज़्यादा। तीन चीज़ें होती हैं, एक मस्कुलर हाइपरट्रॉफी, एक अट्रॉफी या डिस्ट्रॉफी, एक हाइपोकाइनेटिक। हाइपरट्रॉफी क्या होता है कि जब नियमित व्यायाम करने से मांसपेशियों में शक्ति में वृद्धि होती है एंड उसके आकार में वृद्धि होती है, ऊर्जा संचार तेज होता है और लचीलापन कम होता है, उसे हम हाइपरट्रॉफी कहते हैं। और दूसरा होता है अट्रॉफी या डिस्ट्रॉफी, जिसमें जब मांसपेशी कमजोर, छोटी और शक्ति में कम हो जाती है और कंकाल मांसपेशियां फाइबर प्रभावित होती है, ये अनुवांशिकता के कारण भी होता है, तो इसे अट्रॉफी या डिस्ट्रॉफी कहा जाता है। तीसरा होता है हाइपोकाइनेटिक, यानी कि जब मांसपेशियों का अपेक्षा से ज़्यादा आकार बढ़ता है और स्थिर भी रहता है, तो इसे हम हाइपोकाइनेटिक कहते हैं। यानी कि मांसपेशियों की क्रिया गतिविधियों की मात्रा अपेक्षा से ज़्यादा हो जाता है। सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, शुरू से लास्ट तक देखिएगा, एक भी क्वेश्चन स्किप मत कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 2 है, मांसपेशियों के प्रकार निश्चित किए जाते हैं। तो दोस्तों, मांसपेशी फाइबर किस प्रकार के हैं, रेड muscle है कि व्हाइट muscle है, कि कोई इसमें विकृति है या नहीं, इस चीज़ को मांसपेशियों की बायोप्सी द्वारा यानी कि बायोप्सी टेक्निक के द्वारा पता लगाया जाता है। बायोप्सी टेक्निक एक ऐसी प्रक्रिया है जो एक प्रयोगशाला में परीक्षण के लिए ऊतकों का एक छोटा नमूना निकालती है। यह परीक्षण आपके डॉक्टर को यह देखने के लिए मदद कर सकता है कि आपकी मांसपेशी में संक्रमण या बीमारी है या नहीं। साथ-साथ इसके द्वारा मांसपेशियों के प्रकार को भी निश्चित किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 3 है, मांसपेशियों के कॉन्ट्रैक्शन के लिए तुरंत ऊर्जा का स्रोत है। What is the immediate source of energy for muscles contraction? तो तुरंत ऊर्जा का स्रोत है आपका एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। एटीपी अणु मायोसिन एडीपेज द्वारा हाइड्रोलाइज्ड होकर रासायनिक ऊर्जा का उत्पादन करते हैं, याद रखिएगा। वे अनएरोबिक तुरंत ऊर्जा का स्रोत है। क्वेश्चन नंबर फोर है, ऐंठन निम्न कारणों से होता है। तो दोस्तों ऐंठन जो है तरल का अभाव होने के कारण होता है। Option number B, lack of fluids. आप में फाइबर्स की कमी एंड मिनरल्स की कमी, पानी की कमी, यानी तरल का। मांसपेशियों का ऐंठन से पीड़ित व्यक्ति को मांसपेशी में दर्द होने लगती है और यह रोग शरीर के किसी भी भाग में हो सकता है, लेकिन यह रोग अधिकतर पैरों में होता है। मांसपेशियों में ऐंठन होने का प्रमुख कारण शरीर में vitamin B and D and calcium, potassium, magnesium तथा प्राकृतिक तरल लवणों की कमी होना होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, पारस्परिक तंत्रिका भरण को कहा जाता है। Reciprocal nerve innervation is called. तो पारस्परिक तंत्रिका भरण को क्या कहा जाता है? जब एगोनिस्ट मांसपेशी स्थिर हो यानी कि संकुचित हो और एंटागोनिस्ट मांसपेशी शिथिल अवस्था यानी आराम करती हो तो उसे हम कहते हैं पारस्परिक तंत्रिका भरण। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा। यह क्रिया न केवल मेरुरज्जु में किंतु मस्तिष्क के प्रतंसता तक में ऐसे अनेक मार्ग हैं जिनके द्वारा संवेग एक कोशिका समूह से दूसरे में जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एटीपी मांसपेशियों के संकुचन में उपयोग होती है। ATP is used muscles contraction. तो प्राथमिक स्रोत के रूप में कि गौण स्रोत के रूप में कि तात्कालिक स्रोत के रूप में? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका प्राथमिक स्रोत के रूप में। प्राथमिक स्रोत नहीं रहेगा अगर ऑप्शन में तो तात्कालिक स्रोत आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे प्राथमिक स्रोत के रूप में जब एटीपी खत्म हो जाता है तो जैसे कि एटीपी मांसपेशियों के संकुचन में प्राथमिक स्रोत के रूप में उपयोग होता है। एटीपी प्लस पीसी प्रणाली की क्षमता बढ़ जाने से अधिक ऊर्जा निकलती है। एटीपी का अर्थ होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जबकि पीसी का मतलब होता है फास्फोक्रिएटिन। एटीपी पीसी प्रणाली एक अनएरोबिक ऊर्जा प्रणाली है जिसमें पीसी यानी कि फास्फोक्रिएटिन के विखंडित हो जाने पर एटीपी का निर्माण होता है, उत्पादन होता है। क्वेश्चन नंबर सात है, मांसपेशीय व्यायामों के दौरान शिरात्मक वापसी बढ़ती है।
तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा मांसपेशियों का समुद्दीपन श्वसन में बढ़ोतरी के कारण। मांसपेशियों का निर्माण करना मुश्किल हो सकता है, लेकिन ऐसा करने के लिए निरंतर की, निरंतरता की जरूरत होती है। यदि हम जल्दी से मांसपेशी शक्ति हासिल करना चाहते हैं तो उसमें आपको अधिक न्यूट्रिशन यानी पोषण तथा व्यायाम की सही रणनीति उपयोग करना पड़ेगा। और ऐसे व्यायाम की ज़रूरत होती है जिसमें आपकी मांसपेशियां बड़ी बने। शरीर के प्रमुख अंगों के लिए अधिकतम व्यायाम बुनियादी मल्टी ज्वाइंट शक्ति प्रशिक्षण व्यायाम के साथ शुरू होने चाहिए, जिसमें आप कुल मिलाकर अधिक भार उठा सकते हैं। अपनी मांसपेशियों का निर्माण करने के लिए उच्च तीव्रता का व्यायाम करना चाहिए, यानी हाई इंटेंसिटी का, भले ही वह लंबे समय के लिए किया जाए, पर कम तीव्रता का व्यायाम आपकी मांसपेशियों को तोड़कर उनका पुनर्निर्माण करने के लिए आदर्श परिस्थितियां नहीं बनाता। क्वेश्चन नंबर आठ है आपका स्टेटमेंट्स बेस पे। अभिकथन ए है कि मांसपेशी द्वारा उत्पादित गति की शक्ति इस बात पर निर्भर करती है कि मांसपेशी जोड़ के कितने निकट है। तो ए सही है आपका। तर्क आर क्या है कि जोड़ के ज़्यादा निकट लगे मांसपेशी की अपेक्षा जोड़ से दूर लगी मांसपेशी द्वारा उत्पादित गति अधिक शक्तिशाली होती है। तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन सही है, ए और आर दोनों सही है। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, ए और आर दोनों सही है। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी नहीं, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, ए और आर दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, यहाँ पे मिलान करना है आपको अच्छे ढंग से। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका वॉलेंटरी मसल्स यानी कि स्वैच्छिक मांसपेशियां क्या कहलाती हैं, तो रेखित पेशी कहलाती हैं। तो ए का आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे मैं ऐसे इंडिकेट कर दे रही हूँ, तो ए का हो जाएगा आपका स्वैच्छिक मांसपेशियां थ्री। बी है आपका अनैच्छिक, यानी कि अनैच्छिक मांसपेशी को हम स्मूथ मसल्स भी कहते हैं, समतल मांसपेशियां कहते हैं, जो आप आंतरिक अंगों में पाई जाती हैं। तो बी का फोर हो जाएगा। हृदय पेशियां, हृदय की मांसपेशियां जो तीन मांसपेशियों से मिलकर बना होता है, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम, तो सी का वन हो गया। रोमक जो है ये आपके मानवीय श्वास तंत्रिका में पाए जाते हैं, तो डी का टू हो गया। Three one three four one two, three four one two किसमें ऑप्शन में दिख रहा है, तो थ्री फोर वन टू आपका ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, यहाँ पे मिलान करना है आपको कि ऊपरी बाह को गति देने वाली मांसपेशी कौन है।
तो ऊपरी बाह को गति देने वाली मांसपेशी कौन है? तो यहाँ पे भी मैं इसको इंडिकेट करके बताती हूँ, ए बी सी डी। तो ऊपरी बाह को गति करने वाली मांसपेशी कौन है? लैटिमस डोर्सी, जिसे हम रोइंग मसल्स भी कहते हैं। लैटिमस डोर्सी को हम क्या कहते हैं? स्विमर मसल्स या रोइंग मसल्स। तो ऊपरी बाह को गति होगी तभी तो सुई, सुई में यानी तैरेंगे आप। तो ऊपरी बाह को गति देने वाली मांसपेशी कौन सी होगी? आपकी लैटिमस डोर्सी। लैटिमस डोर्सी कहाँ है? थ्री में है। ठीक है, तो ए का थ्री हो जाएगा। बी है जांघ को गति करने, गति देने वाली पेशी कौन है? तो जांघ को गति देने वाली पेशी है एडक्टर लॉन्गस। बी का फोर हो जाएगा। एंड सी है सिर को गति करने वाली स्टर्नोक्लाइडोमास्टॉइड एंड स्प्लेनियर कैपिटस। तो यहाँ पे आपका सी का वन हो जाएगा। स्कंद को, कंधे को गति देने वाली मांसपेशी कौन है? सेरेटस एंटेरियर, जिसे हम बॉक्सर मसल्स भी कहते हैं। तो डी का टू हो जाएगा। Three four one two, three four one two, option number B में आपका राइट आंसर दिख रहा है, थ्री फोर वन टू। जैसा कि आप जानते हैं बॉक्सर मसल्स सेरेटस एंटेरियर को कहा जाता है, जो ऊपरी बाह को गति देने वाली, जो आपका स्कंध यानी कंधे को गति देने वाली मांसपेशी है। लैटिमस डोर्सी रोइंग मसल्स है एंड स्विमर मसल्स आपका डेल्टाइड और लैटिमस डोर्सी है। थ्रोइंग मसल्स पेक्टोरलिस मेजर जो हमारे वच्चे पर होती है। टेलर मसल्स सार्टोरियस, मलखम या rider muscles adductor longus, lifter muscles deltoid muscles, calf muscles gastrocnemius, rope climber muscles latissimus dorsi. Question number ग्यारह है, खेलों में पेशी प्रभावी सहाय निम्न में किसको मदद करते हैं? Sports muscles aids help is with of following. तो जो पेशी प्रभावी साधन होते हैं एर्गोजेनिक एड्स, वो आपके ताकत और सहनशक्ति को बढ़ाता है और एकाग्रता को बढ़ाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, वन और टू। क्वेश्चन नंबर दो है, बारह है कि रिसेप्टर्स जो जोड़ों तथा मांसपेशियों में होते हैं उसको क्या कहते हैं? रिसेप्टर्स जोड़ों तथा मांसपेशियों में होते हैं उसे इंटरोसेप्टर्स बोला जाता है।
एक इंटरसेप्टर एक संवेदी रिसेप्टर होता है जो शरीर के भीतरी उत्तेजनाओं का पता लगाता है। इंटरसेप्टर्स उत्तेजनाओं के उदाहरण जिन्हें इंटरसेप्टर द्वारा पता लगाया जाएगा उनमें रक्तचाप और ऑक्सीजन स्तर शामिल है। संवेदी रिसेप्टर बाहरी उत्तेजना का को प्राप्त करता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, मांसपेशी सिकुड़न का स्लाइडिंग फिलामेंट सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया? तो दोस्तों ये आपका हक्सले के द्वारा दिया गया, एच जी हक्सले के द्वारा दिया गया उन्नीस सौ चौवन में, जो अमेरिका के निवासी थे। इनके अनुसार मांसपेशी में क्रिया होती है जिसे वे सिकुड़ती और फैलती हैं। मोड़ने, फैलने, चलने, दौड़ने आदि की क्रियाएं इसी आधार पर होती हैं। इन्होंने ही सबसे पहले बताया कि एक्टिन फिलामेंट के मायोसिन फिलामेंट पर फिसलने पर मांसपेशी जो है कॉन्ट्रैक्ट होती है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, मांसपेशी संकुचन में शामिल प्रोटीन है। Which protein is involved in muscles contraction? मांसपेशी संकुचन में शामिल प्रोटीन है। तो दो फिलामेंट्स होते हैं, एक्टिन और मायोसिन। थिन यानी कि पतला फिलामेंट एक्टिन होता है और थिक यानी कि मोटा फिलामेंट आपका मायोसिन होता है, जिसमें एटीपी जुड़ा रहता है। तो यहाँ पे एक्टिन और मायोसिन दोनों आपका राइट होगा। एक्टिन और मायोसिन दोनों के फिसलने से, एक्टिन फिलामेंट के मायोसिन फिलामेंट पर फिसलने से मसल्स जो है वो कंट्रैक्ट होता है। पेशी के सिकुड़ने की क्रिया को स्लाइडिंग फिलामेंट सिद्धांत कहा जाता है। हेंसेस तथा हक्सले ने यह सुझाव उन्नीस सौ चौवन में दिया। इस सिद्धांत के अनुसार एक्टिन तथा मायोसिन फिलामेंट के मध्य पुलों का लगातार बनना और टूटना जेड लाइन के निकट लाता है। स्केलेटल यानी कंकाल पेशियों के सिकुड़ने और ढीले पड़ने की क्रिया के लिए एटीपी की जल विशेषता प्रक्रिया, विश्लेषण प्रक्रिया यानी हाइड्रोलिसिस की लगातार जरूरत पड़ती है। व्यक्ति की मृत्यु होने से एटीपी उसके शरीर से क्या हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं। इसके गायब होने से पेशियों में सिकुड़ने तथा ढीला होने की क्षमता समाप्त होती है तथा वे सख्त हो जाती हैं और जिस अवस्था को रिगर माइरिटस कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, मानव शरीर में सबसे शक्तिशाली मांसपेशी है। तो सबसे मजबूत मसल्स होती है निचले जबड़े की मसेटर मसल्स। लेकिन जब मसेटर मसल्स नहीं दिया है तो आपका जो रेक्टस फेमोरिस होता है निचले लोअर लिम्ब में जांघों की सबसे मजबूत मसल्स होती है जो क्वाड्रिसेप्स का भाग होती है।
रेक्टस फेमोरिस आपका सबसे मजबूत मसल्स है। रेक्टस फेमोरिस जांघ की एक बड़ी और शक्तिशाली पेशी है जो rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedialis चार पेशियों से मिलकर बना होता है, जिसको चारों को मिलाकर क्वाड्रिसेप्स मसल्स कहते हैं। जांघ के सामने की जो हिप को मोड़ने और पैर को विस्तार यानी घुटने को फैलाने में मदद करते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सार्कोमियर क्षेत्र स्थित है। दोस्तों सार्कोमियर क्षेत्र जो है दो जेड लाइनों के बीच स्थित होती है। सार्कोमियर क्षेत्र जो है दो जेड लाइनों के बीच स्थित होती है और इन दो जेड लाइनों के बीच एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया ही है कि ए आपके मायोसिन है, ए आपका पतला फिलामेंट एक्टिन है। फिर से मैं बनाती हूँ, यहाँ पे मैं आंसर दे दी हूँ दो जेड लाइनों के बीच। यहाँ पे आपका ये मायोसिन है, यहाँ पे आपका एक्टिन फिलामेंट है, ठीक है। और एक्टिन की ही एक परत होती है लाइन जो काटती है एक्टिन की लाइन को, उसे हम जेड लाइन कहते हैं। क्या कहते हैं? Z line. और इसमें कई सारे बैंड होते हैं, जैसे कि ए बैंड होता है जिसमें आपका एक्टिन और मायोसिन दोनों प्रेजेंट होता है। यहाँ पे आई बैंड होता है जिसमें केवल एक्टिन फिलामेंट प्रेजेंट होता है। यहाँ पे आपका एच जोन होता है, एक लाइन सीधी होती है जिसे एम लाइन भी कहते हैं। जब मांसपेशी कंट्रैक्ट होती है तो एच जोन यानी कि एम लाइन गायब हो जाती है। तो जब एक्टिन फिलामेंट जो है मायोसिन फिलामेंट पर फिसलती है तो मांसपेशी कंट्रैक्ट होती है और दोनों जेड लाइन जो है पास पास आ जाते हैं। इसी के बीच के स्थान को सार्कोमियर कहते हैं, जो मांसपेशी की संकुचन की इकाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि निम्न मांसपेशियों को उनके अपने स्थानों से मिलाइए। कौन सी मांसपेशी कहाँ पाया जाता है? तो यहाँ पे हम देखते हैं ए बी सी डी। तो आप देख सकते हैं सार्टोरियस कहाँ पे पाया जाता है, तो आप सबको पता है जांघ में पाया जाता है, जो पट्टा पेशी पट्टे के समान होता है, सबसे लंबी मांसपेशी होती है, तो ए का फोर हो जाएगा। डेल्टाइड मसल्स कहाँ पे होता है, तो ऊपरी बाजू में होता है, इसको भी आपको सब पता है, टू का थ्री हो जाएगा। गैस्ट्रोनीमियस कहाँ है, तो निचले पैर में है, ये भी पता है आपको, कॉफ मसल्स कहा जाता है, सी का टू हो जाएगा। पेक्टोरलिस मेजर मसल्स कहाँ पे होती है, पेक्टोरलिस मेजर मसल्स कहाँ पे होती है, तो ए छाती यानी कि वक्ष पे होती है, तो डी का वन हो गया। पेक्टोरलिस मेजर को हम थ्रोइंग मसल्स कहते हैं, डी का वन। तो four three two one, four three two one किस ऑप्शन में दिया गया है? ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, मांसपेशी क्रिया पूर्णतः निर्भर करती है। Muscles activity is completely depends on. तो दोस्तों मांसपेशी क्रिया पूर्णतः तंत्रिका एवं रक्त संभरण पर निर्भर करती है कि रक्त की आपूर्ति कैसी है और तंत्रिका हमारा अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं। जैसे पैरालिसिस होता है तो कोई अंग ही काम करना बंद कर देता है, वहाँ तक तंत्रिकाएं नहीं पहुँच पाती हैं। जब मस्तिष्क से एक्शन पोटेंशियल मांसपेशियों में आता है न्यूरॉन के द्वारा, नर्व टिश्यू के द्वारा, तभी मांसपेशी जो है कंट्रैक्ट होती है, क्योंकि ऐच्छिक मांसपेशियाँ जो होती हैं वो सेंट्रल nervous system से प्रभाव संचालित होती हैं। जब कोई न्यूरॉन या तंत्रिका में गड़बड़ी हो जाता है तो वो आपका जो है जिस अंग में तंत्रिका सही से अच्छे से काम नहीं करती है वो अंग खराब हो जाता है। तो पेशी प्राणियों का आकुंचित होने वाला एक ऊतक है, इनमें आकुंचित होने वाले सूत्र होते हैं जो कोशिका का आकार बदल देते हैं। पेशी कोशिकाओं द्वारा निर्मित उस ऊतक को पेशी ऊतक कहा जाता है जो समस्त अंगों को गति उत्पन्न करता है। इस ऊतक का निर्माण करने वाली कोशिकाएं विशेष प्रकार की आकृति और रचना वाली होती हैं। इनमें संकुचन करने की क्षमता होती है। आपको पता ही है पेशियाँ तीन प्रकार की होती हैं और छः सौ उनतालीस कुछ पेशियाँ पाई जाती हैं। ये हमारे शरीर के बॉडी का पैंतालीस परसेंट भाग होता है, इसमें से चालीस चालीस परसेंट वाली रेखित पेशियाँ यानी कंकाली मांसपेशियाँ पाई जाती हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, सही मिलान करना है यहाँ पे आपको। तो यहाँ पे हेमस्ट्रिंग मसल्स कहाँ पे पाई जाती है दोस्तों? तो जांघ के पीछे पाई जाती है, जो सेमी मेम्ब्रेनियस, सेमी टेंडिनियस और बाइसेप्स फेमोरिस से मिलकर बना होता है। तो जो हेमस्ट्रिंग मसल्स है कहाँ पे पाई जाती है? जांघ के पीछे भाग में। तो ए का क्या हो जाएगा आपका? ए का थ्री। यहाँ पे ग्लूटस मसल्स कहाँ पे पाई जाती है? तो कुल्हे में, तो बी का वन। लैटिमस डोर्सी कहाँ पे पाई जाती है? लैटिमस डोर्सी, तो लैटिमस डोर्सी आपका हो जाएगा जांघ का पार्श्व भाग। नहीं, यहाँ पे लैटिमस डोर्सी जो है आपका पार्श्विक रूप से पीछे, हाँ पीठ की मांसपेशी है लैटिमस डोर्सी। सी का टू हो जाएगा। गैस्ट्रोनीमियस जो है वो पिंडली यानी कि निचले पैर की पेशी जिसे कॉफ मसल्स कहते हैं, डी का फोर हो जाएगा। Three one two four, three one two four आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
क्वेश्चन नंबर बीस है आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, पेशी ऐंठन का कारण है, muscles cramp are caused by. तो दोस्तों लैक्टिक अम्ल का संचय होना ही आपका पेशी क्रैम्प का कारण होता है, ऐंठन का। यानी खिलाड़ी द्वारा किए ट्रेनिंग अथवा कार्यों के भार जब शारीरिक क्षमता से अधिक हो जाता है या रिकवरी के लिए पर्याप्त समय नहीं मिलता है तो उस दौरान खिलाड़ी में के रक्त में लैक्टिक एसिड का संचय हो जाता है, जिससे मांसपेशी को ऑक्सीजन की प्राप्ति नहीं हो पाती और उनमें ऐंठन होने लगता है। तो ये था आज के सेशन का बीस MCQ questions. I hope कि आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में कोई डाउट होगा कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।